पटना टेरर मॉटिवूल से जुड़ी भी एक बड़े कबार आ चुके है SIT टीम ने एक सदस्य को हनी ट्रैप की कोशिश हुई है इस बात का खुलासा किया है तो ISI ने SIT के सदस्य के साथ हनी ट्रैप की कोशिश की और जाज के बाद से ये पार्क का कनेक्शन सामने आया है क्योंकि पार्क ISI का नंबर और ऐसे में पोलस ने हनी ट्रैप की कोशिश को नाकाम कर दिया P.F.5 मामले की जाज फिलाल SIT की टीम से की जा रही है देखे किस कदर पोलस ने हनी ट्रैप के मामले पर एक बड़ फिर से खुलासा किया है और साथी साथ इसमें जो नंबर सामने आया था उस नंबर पर भी पार्क कनेक्शन अब सामने आ चुका है कहा जा रहे कि ISI के तरफ से इस नंबर का इस्तमाल किया जा रहा था और SIT के सदसे उन्हें एक बड़ फिर से शिकन जाकस लिया है हनी ट्रैप मामले पर और ऐसे में बड़े खुलासे भी कर चुकी है SIT की टीमें लगतार तफ्तिश जा रही है ISI का प्लान सुन्दरी को सौपा काम दाहिर को छुडाएगी पाकिस्तानी हसीना हनी ट्रैप का जार पाकिस्तान टू पटना पटना में गजवाए हिंद की साज़िश पर पानी फिरने के बाद पाकिस्तान ने एक बार फिर से नापाक साज़िश रचिये सुरक्षा एजिंसियों के अक्शन से बौकलाया आतंकियों के आकाउने इस बार हनी ट्रैप के जरीए जाच टीम को फसाने की कोशिश की है सोशल मीडिया के जरीए की गई कोशिश SIT के सदस्यों को हनी ट्रैप करने की कोशिश की गई पाकिस्तान से रची गई थी ये पूरी साज़िश इसमें इस्तिमाल किया गया नंबर ISI का है फुलवारी ISI मामले में पाकिस्तान की एक महिला एजेंट ने SIT में गठित टीम के एक सदस्य के साथ हनी ट्रैप करने का मामला प्रकाश में आया है बताया जाता है कि उस नंबर की जाच करने पर पता चला वहलर की पाकिस्तान के ISI की एजेंट थी और जो SIT टीम गठित की गई थी फुलवारी शरीप में ताके आतंकियों की पता लगाया जा सके कि कौन लोग है और कहां से इसमें लोग शामिल है उसी के में एक जवान को हनी ट्रैप किया गया था और उससे दोस्ती करने की मैसेज दी गई थी सरहत पार बैठे आतंकियों के आकाउं की साजश को भी सुरक्षण एजेंसियों ने पहले ही नाकाम कर दिया साफ है कि इस बार देश में नफरत की फसल बोने वालों का पूरा हिसाब होगा एक तरफ जाँच एजनसियां देश के घदारों की पहचान में जुटी हैं दूसरी तरफ वोट के लिए विपक्ष देश पर चोट करने से भी बाज नहीं आ रहा आरजेडी प्रदेश अध्यक्ष जगदा नंत सिंग ने गिरफतार आरोपियों का बचाव किया तो भीजेपी ने भी पलट वार किया पाकिस्तान से इनके टेलिफोन की बात होती है पाकिस्तान में तो लोगों के रिष्टेदार हैं जो यहां से गए हो भारत के लोग थे यह तो बताना चाहिए जिसके द्वारा इसावित होता है कि टेलिफोन पर बात की गई जो भारत की सुरक्षा के लिए खत्रा है पीएफाई आतंकबादी संगठन है जो भी जाच के दोरान जिन कागजातों को पकड़ा गया है उससे साथ तोर पे है कि उसका कनेक्शन पाकिस्तान से है और मुस्लिम देशों के साथ है वह संगठन देश को 2020 तक इसलामिक देश के रूप में परिनत कराने के लिए काम कर रहा है देश की सुरक्षा पर विपक्ष की ये सियासत बेहदी शर्मनाग है चंद लोगों को खुश करने के लिए देश की सुरक्षा से समझावता नहीं किया जा सकता विपक्ष को ये बात नहीं भूलने चाहिए कि देश से बढ़कर कुछ भी नहीं होता बिरल को जी मीडियो